हेलो दोस्तों, मैं हूं निखिल और आज हम बात करने वाले हैं सपने के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जब हम सोते हैं तब हमें आते हैं सपने, उसके बारे में। तो अभी मैं खड़ा हूँ मेरे टेरिस पे और मेरे सर के ऊपर आसमान है और साइड में मून दिख रहा है मेरे को, मुझे अभी पूरा का पूरा मून दिख रहा है। टाइम है अभी साढ़े सात का और पीछे दो तीन स्टार भी दिख रहे हैं मेरे को अभी। तो चलिए अभी बात शुरू करते हैं सपने के बारे में। देखो क्या हुआ कि मुझे एक सपना आया कि जहाँ पे शूटिंग चल रहा है, कुछ बड़ा सा है, वो वो घूम रहा है। एक मूवी आई थी जिसका नाम मैं अभी नहीं ले सकता, बहुत पहले आई थी, मैंने वो मूवी थिएटर में देखी थी। तो उस मूवी का शूटिंग यहाँ पे हो रहा था मेरे सपने में। तो मैंने चार एक्टर को देखा, जी हाँ दोस्तों, और वो शूटिंग कर रहे थे और बड़ा सा ग्राउंड था, बहुत अच्छे अच्छे कैमरे थे। तभी मैंने देखा एक एक्टर था जो बहुत उम्र लाए, वो बहुत शायद बुज़ुर्ग थे, हाँ, और यहाँ आते हैं चेयर में बैठते हैं और वो बोलते हैं कि मुझे विदेश जाना है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा बोलते हैं मुझे विदेश जाना है। उस वक्त मैं उनको देख रहा था और मैंने तभी सोचा, मैंने सोचा कि ये विदेश जाने के बारे में क्यों बोल रहे हैं, तो कई बार विदेश जा चुके हैं, अलग-अलग कंट्री में जा चुके हैं, उन्होंने मूवी की शूटिंग भी की है, तो इसके बारे में क्यों ऐसा बोल रहे हैं। वो ऐसा बोल रहे थे कि जैसे कि वो पहली बार बोल रहे हैं और वो कभी विदेश गए ही नहीं, यानी कि कोई और कंट्री में कभी गए ही नहीं। तभी मुझे ऐसा कुछ लगा कि कुछ तो गड़बड़ है, तभी लगा कि कुछ गड़बड़ है। ऐसा ही दूसरा सपना आया उसी रात को। मैं वहाँ से दूसरे सपने में चला, बहुत सारे सपने थे, उसमें से मैं लास्ट में वो सपने में चला गया। तो वो सपने में क्या एक स्टूडियो था जहाँ पे कॉमेडी शो का शूटिंग हो रहा था, तो बड़े-बड़े एक्टर थे वहाँ पे और मैं पीछे ऑडियंस साइड वो चेयर होती है वहाँ पे बैठा था। वहाँ पे कुछ मेरे जाने पहचाने लोग भी थे। तो वहाँ पे मैंने आईने में देखा और मैं आईने में देख के चौंक गया। मैंने आईने में अपनी शक्ल में मेरे बाल देखे, जी हाँ, मेरे सर के ऊपर बाल देखे और मैं चौंक गया क्योंकि यार मैंने टकला करवाया था यार। हाँ, मैं अभी जब रिकॉर्ड कर रहा हूँ मेरे सर के ऊपर टकला है और तो मैं चौंक गया, सपने में चौंक गया कि भाई बाल आए कैसे, मैंने तो टकला करवाया है। फिर मैंने घोल लगाया, फिर देखा कि नहीं टकला था, लेकिन देखा तो वो सपने में बाल थे, वो बाल आए कहाँ से, और फिर बाद में बाल चले गए और टकला आ गया। तो इसका कहने का मतलब ये है कि कई बार ऐसा है कि सपने हमें दिखाते हैं कई कुछ और दुनिया, लेकिन कई बार क्या होता है कि कुछ ऐसा भी हो जाता है जिसमें हमें सपने के अंदर पता चले कि नहीं, ये सपना है और हम सो रहे हैं। जैसे पहले सीन में हुआ कि वो एक्टर बोल रहा था, मुझे दूसरी कंट्री में जाना है घूमने के लिए। पहली बात तो मैं सोच में पड़ गया, सपने में सोच में पड़ गया कि नहीं, ये ऐसा क्यों बोल रहे हैं। सपना दिखाता है कि नहीं, ये सपना है। दिखा, चलो सपना तो ऐसा नहीं दिखाता, लेकिन कई बार हमारी जो अंदर की ताकत होती है, शक्तियाँ होती है, वो हमें बताना चाहती है कि नहीं तुम सपने में हो, नहीं तुम अलग दुनिया में हो। जी हाँ दोस्तों, और तुम इस दुनिया के नहीं हो। ऐसा ही दूसरे सीन में हुआ कि इस दुनिया में मेरे सर पे टकला है तो उधर मैं सोच में पड़ गया कि टकला है तो बाल आए क्या यहाँ से मेरे सर पे। तो इस तरह से अगर चलो ज़रा सोचो, अगर हम अपने सपने को hack करने लगे तो ज़रा सोचो क्या होगा। ज़रा सोचो अगर हमने अपन हमारे माइंड पे कंट्रोल कर लिया तो कैसा होगा। तो हम सपने में जा सकते हैं और जो चाहे वो कर सकते हैं। एक्चुअली सपने में क्या होता है कि जैसे कि मूवी होती है, उसमें स्क्रिप्ट लिखा हुआ होता है, उस स्क्रिप्ट हिसाब से मूवी बनती है। ऐसा ही हमारे सपने हम नहीं बनाते, पता नहीं कैसे वो क्रिएट होते हैं हमारे दिमाग में, अपने आप ही चलते रहते हैं। हम जो करना चाहते हैं वो नहीं कर पाते, हमें उस स्क्रिप्ट हिसाब से चलना होता है सपने में। लेकिन ज़रा सोचो अगर हम अपनी पावर का यूज़ करके सपने को hack कर ले और सपने में जो चाहे वो कर सके तो कितना मज़ा आएगा। हाँ, फिर बाद में जा के हम हमारी दुनिया में आ सकते हैं, लेकिन अगर सपने को hack कर दिया तो ज़रा सोचो क्या हम अपने क्या हम हमारे सपने को hack कर सकते हैं। आज दोपहर को भी मैंने शाम अब दोपहर को भी मैंने ट्राई किया कि चलो सोता हूँ और कुछ करता हूँ, लेकिन नहीं, सो गया। बाद में जाकर सपने तो याद नहीं आए, मैं भूल गया उसको, लेकिन सपने थे अच्छे थे। लेकिन ज़रा सोचो अगर हम ट्राई करते रहे और एक दिन ऐसा है कि नहीं हमने सपने को hack कर लिया, तो ज़रा सोचो हम सपने में जाके जो चाहे वो कर सकते हैं। और फिर और वैसे कुछ फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, हम जाके अंदर जो भी कुछ करें फिर जाग जाते हैं तो हम हमारी दुनिया में आ जाते हैं, तो क्या फ़र्क पड़ेगा। एटलीस्ट हम हमारी ज़िंदगी तो जी सकते हैं उस उस जगह पे, जो चाहे वो कर सकते हैं, हमें वहाँ पे कोई रोकने वाला नहीं होगा। हाँ सोचो ज़रा, हमें वहाँ पे कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं होगा। देखो जैसे पे मैं यहाँ पे टेरिस पे खड़ा हूँ और यहाँ पे कुत्ते भौंक रहे हैं, मुझे स्टॉप करना पड़ता है, प्यूज़ करना पड़ता है, वो कंटिन्यू करना पड़ता है, इस वजह से शायद आपको बीच बीच में आवाज़ आए ना भी आए। चलो मैं अभी स्टॉप करता हूँ। अरे यार स्टॉप किया, कोई फ़ायदा नहीं हुआ, कुत्ते अभी भी भौंक रहे हैं वैसे। तो हाँ, मैं कहाँ पे था? सपने पे था, सपने, हमारे सपने, हमारा ड्रीम। क्या कभी आपने भी ऐसा कुछ महसूस किया है कि आपने और क्या हो और फटाक से आप नींद में से बाहर आ गए हो, जाग गए हो?
क्या हुआ है क्या आपके साथ ऐसा कुछ? नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, चलो हम ट्राई करते हैं। हम हमारी पावर, जो हमारे अंदर पावर है, दिमाग के अंदर पावर है, उसको हमें कैसे भी करके बाहर लाना है। और नहीं, पावर तो बाहर लानी है हमें, लेकिन ये किसी को बोलना नहीं है, हमारे अंदर रखना है। या तो अगर दुनिया को बता दी हमारे अंदर पावर है तो प्रॉब्लम हो जाएगी यार। आप हॉलीवुड के मूवी में देखते हो कि किसी के पास अगर पावर हो तो क्या क्या प्रॉब्लम होती है। तो उस हिसाब से आपको पावर तो लानी है दिमाग से, अंदर से, बॉडी के अंदर से, लेकिन आपके पास ही रखनी है और उसका मज़ा लेना है। तो चलो अभी हम माइंड कंट्रोल करते हैं, नहीं माइंड कंट्रोल नहीं, सपने को कंट्रोल करते हैं। तो अगर आपको मेरा मेरी बात पसंद आती हो तो अपने दोस्तों को शेयर करो यार। मुझे अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो मुझे बोलो यार। हम ऐसे ही बात करने वाले हैं और मेरा टॉपिक ऐसा ही कुछ होगा। मेरा टॉपिक होगा चेंज योर फ्यूचर. चलो फ्यूचर बदलते हैं। अगर आपको ये पसंद आया तो लाइक करो भाई। Change your future.